जै देवी मा, तो चलिए हम लोग पठन करते हैं आज सब्तमों अध्यायका, यानि कि दुर्गा सब्तशती के सब्तम अध्यायका, इसमें हम चंड और मुंड का जो वद हुआ है, देवी ने जो वद किया है, उसका वर्णन का पठन और श्रवन करेंगी, मैं मातांगी देवी का ध्यान करता हूँ, वे रत्न में सिंगासन पर बैट कर पढ़ते हुए तोते का मधूर शब्द सुन रही हैं, उनके शरीर का वर्ण श्याम है, वे अपना एक पैर कमल पर रखे हुए हैं, और मस्तक पर अर्ध चंड धरन करती हैं, तता कलहार मधु का हलका हलका प्रभाव जान पड़ता है, और लेलाट में बेंदी शोभा दे रही हैं, रिशी कहते हैं, तदंतर शुम्ब की आज्या पाकर, वे चंड मुंड आदी दैते, चतुरंगिनी सेना के साथ, आश्ट शस्त्रों से सुसजित हो, चल दिये, फिर गिरी राज ह माले के सुवन में उंचे शिखर पर पहुँचकर उन्होंने सिंग पर बैठी देवी को देखा, वे मंद मंद मुस्कुरा रही थी, उन्हें देखकर दैते लोकतत परता से उन्हें पकड़ने का उद्योग करने लगे, किसी ने धनुश्तान लिया, किसी ने तलवार समाली, और कुछ लोक देवी के पास आकर खड़े हो गया, तब अंबिका ने उन शत्रों के प्रती बड़ा क्रोध किया, उस समय क्रोध के कारण उनका मुख काला पड़ गया, ललाट में भहुए टेड़ी हो गई, और वहां से तुरंत विक्राल मुखी काली प्रकट हुई, जो त अस्तियंत भेंकर जान पड़ती थी, उनका मुख बहुत विशाल था, जीब लपलपाने के कारण वे और भी डरावने प्रतीत होती थी, उनकी आखें भीतर को धसी हुई और कुछ लाल थी, वे अपनी भेंकर गर्जना से संपून दिशाओं को गुझा रही थी, बड़े- रक्चुकों, अंकुझधारी महावतों, योधाओं और घंटा सहीत, कितने ही हातियों को एक ही हात से पकड़ कर मुझ में डाल लेती थी, इस पकार घोडे, रत, सार्थी के साथ, रती से निकों को भी मुझ में डाल कर वे उन्हें बड़े भ्यानक रूप से चबा डालती किसी के पाल पकड़ लेती, किसी का गला दबा देती, किसी को पैरों से कुचल डालती और किसी को छाती के धक्के से गिरा कर मार डालती थी, वे असरूं के छोड़े हुए बड़े बड़े अस्त्र शेस्त्र मुझ से पकड़ लेती और रोश में भरकर उनको दांतों से पीस टालती थी काली ने बलवान एवंदुरात्मा देतियों की वह सारी सेना रौन डाली खा डाली और कितनों को मार बगाया कोई तलवार के खाट उतारे गए कोई खटवांग से पीटे गए और कितने ही असुर दांतों के अगर भाग से कुछ ले जाकर मृत्य को प्राप्त इस प्रकार देवी ने असुरों की उस सारी सेना को छड़ भर में मार गिराया या देख चंड उन अत्यंत भ्यानक कालिका देवी की और तोड़ा तता महादेत मुंड ने भी अत्यंत भ्हेंकर बाणों की वर्षा तता हजारों बार चलाए हुए चक्रों से उन भ्यानक नेत्रों वाली देवी को आच्छादित कर दिया वे अनेकों चक्र देवी के मुख में समाते हुए ऐसे जान पड़े मानुसूर के बहुतेरे मंडलबादलों के उदर में प्रवेश कर रहे हुँ तब भेंकर गर्जना करने वाली काली ने अत्यंत रोश में भरकर विकट अट्टा हस किया उस समय उनके विक्राल बदन के बीतर कठिंता से देखे सकने वाले दातों की प्रवा से वे अत्यंत उजवल दिखाई दे दी दी देवी ने बहुत बड़ी तलवार हाथ में ले हम शब्द का उचानण करके चंड पर धावा किया और उसके केश पकड़कर उसी तलवार से उसका मस्तक काट डाला चंड को मारा गया देखकर मुंड भी देवी की और दोड़ा तब देवी ने रोश्ट में भरकर उसे भी तलवार से घायल करके धर्ती पर सुला दिया महा पराक्रमी चंड और मुंद को मारा गया देखकर मरने से बची हुई बाकी से ना भैसे व्याकुल हो चारो और भाग गए तदंतर काली ने चंड और मुंद का मस्तक हाथ में ले चंडिगा के पास जाकर प्रचंड अठाहस करते हुए कहा देवी मैंने चंड और मुंद नामक इन दो महा पश्मों को तुमें भेट किया है अब युद्यकि में तुम शूंग और निशूंग का स्वैम ही वद करना रिशी कहते हैं वहां लाए हुए उन चंड मुंद नामक महा दैतियों को देखकर कल्यान मैई चंडि ने काली से देवी तुम चंड और मुंद को लेकर मेरे पास आई हो इसलिए संसार में चामुंदा के नाम से तुम्हारी ख्याती होगी इस प्रकार श्री मारकंडे पुराण में सावानिक मनवंतर की कता के अंतरगत देवी महात्मे में चंड मुंद नामक सात्मा अध्याय पूरा